एक English officer चो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ की local language सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जाती है जो उसके साथ intimate होगी और उसे language सिखाएगी प्रॉलम दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया Hello friends, आज मैं आपको The Sleeping Dictionary यह Hollywood romantic movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है हमारी स्टोरी स्टार्ट होती 1936 में उस वक्त इंगलंड बर बहुत सारे देशों पर राज था अगर किसी को भी government job करना था तो उनकी education के के लिए उन्हें remote सी country में भीज दिया जाता था यहां पर वो सर्व करते थे जो वह वापस आते तब उन्हें जॉब दे दी चाती है ऐसा है हमारा main character जिसका में जॉन इस सर्व करने के लिए सेवाक नाम की country में आया यह country उतनी डेवलब नहीं थी यहां के बहुत सारे लोग Hendry उसे पुछता है कि तुम्हारे पास इतने सारे option थे तुम यही क्यों आया जॉन ने कहा कि मेरे फादर ने यही सर्व किया था इन लोगों को education देना चाहते थे अपने फादर की vision वो खुद complete करना चाहता है Hendry उसे कहता है कि success हो नहीं पाएगा यहां के लोग बहुत ही अ जॉन ड्रिंग नहीं करता पर यह उन लोगों का disrespect होगा तो इसी वज़े से जॉन को ड्रिंग करना पड़ता है यह ड्रिंग एक बहुत ही beautiful लड़ की लेकर आई थी इसका नाम है सलीमा जो हमारी और एक main character है जॉन में उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्हो लोग फिर request करते जॉन भी उन्हें कुछ perform करकर दिखा है वो एक boring सी poem सुनाता है जो लोगों को पसंद ने आई फिर उसे पिक अप करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने dance किया सब लोग इस पर बहुत असे उस आदमी का नाम में बदन सा है अगली सुपा जॉ कि local language समझना बहुत important है और यहीं सीखने के लिए सलीमा तुमें help करेगी तुम उसके साथ intimate होगे और यही best way है language सीखने का क्योंकि बहुत सारी century से चलता रहा है जॉन को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को जानदा नहीं और यह सब नहीं कर सकता हेंडरी ने कहा हम स से चला जाता है जॉन ने जो भी कहा इस वज़े से सलीमा को भी उस पर गुसा आगया इनकी एरिया के border में कुछ Chinese लोग घुस कर आये थे और इनकी उनके साथ fight हुई है लोकल लोगों ने Chinese लोग को तो मार डाला पर अब border थे कि उन Chinese लोग के सर तोड़ कर ले आया जाए कुछ करना पड़ेगा वो जब घर पर आया तो जॉन के शेफ ने एक लड़का लाया हुआ था उससे गहता है कि मेरे नेफ्यू है तुम्हारे साथ intimate हो सकता है जॉन सलीमा के साथ intimate नहीं होता तो शेफ को लग रहा था कि यह है जॉन को इस पर गुसा आ जाता है उसने कहा क कि यह सब नहीं चलेगा उसने गुस्य में सलीमा को भी fire कर दिया सलीमा भी गुस्य में बाहर निकल गे शेफ जॉन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली कि तो लोग समझेंगे कि वह बहुत ही अगली है उसका मज सब्सक्राइब उड़ाएंगा जॉन भी फिर सलीमा के और फिर से लैंग में सibt ट्राए करना चाथा शलीमा भी मान की नेकसेन में हम देखते है कि जौन कुछ काम के लिए हैंडी के घर पर आया हुआ था यही पर उसके वाइफ एजि से मिलता एजी उसे पूठ ते है तुम्हारी स्लीपिंग डिशनरी कैसी है सलीमा के प्रोफेशन को स्लीपीं डिशनरी कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था तो उसे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ता यहाँ की ट्रेडिशन है तू उसने उसे एक्सेप्ट कर लिया था रात में जान और सलीमा एकी रूम में अलग-अलग बेड़ पर सोए सलीमा जान से पुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ इंटीमेट नहीं होते तो जब तुम्हारी शादी होगी तो तुम्हें कोई भी एक्सपिरियंस नहीं होगा जान मजाग में गहता है कि मैं जारा क्लासेस कर लूँगा जान उसे बुछता है कि तुमने मुझे चूज क्यों किया सलीमा गहती है पाकी सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकल लोगों से मिलने के लिए जान गया हुआ था वो अभी भी उसके कोई भी बात मान नी रहे वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था पर बैलेंसाय को इसमें कोई भी पॉइंट नजर नहीं आता जॉन उसे गहता है कि मैंने सुना कि तुम अंडर वाटर बहुत टाइम तक रह सकते हो तो उसके चैंपियन हो बैलेंसाय कहता है कि हाँ तो जॉन उसके साथ अब कॉम्पिटिशन करना चाता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही एकसाइटेड हो गये यह दोनों पानी में गये थोड़े टाइम बात बैलेंसाय उपर आ गया और जॉन अभी भी पानी के नीचे ही था वो लासली बाहर आया तो एक गेम जीट चुका था पर उसके पास ऑक्सिजन सिलेंडर है यहाँ के लोगों को ऑक्सिजन सिलेंडर के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उसे डर जाते है जॉन ने बैलेंसाय कहा राया तो उसके सारी बाते मानने लग जाते है आज रास सलीमा जॉन को चिल्डरन के बुग से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीमा गा रही थी जॉन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाय करते थे सलीमा कहती है कि मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तभी उनकी डेथ हो गई थी यही लाइंगवे सिखते सिखते हैं उसे हाथ, नेक, इन सारे बोडी औरगन्स के बारे में सिखा रही थी एक दुसरे को टच करने लग गए और फिर इंटिमेट हो जाते हैं इसके बाद यह बार-बार इंटिमेट होने लग गए, एक रात इंटिमेट होने के बाद सलीमा यहाँ से जा रही थी जान कहता है, मेरे बेट पर ही सो जाओ, सलीमा उसे कहती है, कि हमारे टेडिशन है दो लोग पास रात तक एक साथ उठें, तो उन दोनों की इंगेजमेंट हो जाती है, तो मेरे साथ इंगेजमेंट नहीं चाहते है अगली रात हेन्री ने जान को अपनी घरबर बुलाया था, हेन्री के बेटी अपना एजुकेशन कम्लिट करकर इंगलंड से वापस आई थी ये सब एक साथ डिनर कर रहे थे हेंडरी की बेटी का नाम है सिसिल सिसिल इंगलंड में यही के लोकल लोकों पर रिसेर्च कर रही थी वो बातों-बातों में कहती है यहाँ पर बहुत ही अजीब से ट्रेडिशन हुआ करते थे कोई न्यू आविजर आया तो लाइवज सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जाती थी सिसिल को पता नहीं था कि आज भी यही ट्रेडिशन चल रही है सिसिल वंडर करती है कि उन दोनों में यह कोई भी फिलिंग्स डेवलप होकी हेंडरी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी फिलिंग्स डेवलप होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक ट्रेडिशन है जान कहता है कि उन दोनों में फिलिंग्स डेवलप हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडि को ये बात बहुत ही गलत लगती है जॉन घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अगली दिन जॉन और सिसिल एक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च कर रही थी तो इसी रिसर्च के लिए जॉन उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई वो उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कहे थी कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आया एक डेंजरस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यह अक्च्छल में हो कहा रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलंस आए और सलीमा भी थी जाने से पहले एज़ी उसके पास आई वो कहती है मेरी बेटी बहुत ही एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जॉन को यह बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पोंस दे नहीं रहा था तो यह जी कहती है यह जल्दी से इसके लिए हा कहे दो वो अन्ना तुम्हारे हाद से हो चली जाएगी जॉन ने रात में सलीमा से बात की उसे पुछता है मुझसे पहले कि मेरे जैसे और भी ऑफिसर्स थे सलीमा कहती कि हाँ जॉन ने जिस तरीके से सिसिल के सामने उसे प्रोटेक्ट नहीं किया इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुछसा थी उसे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जॉन उसे पुछता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशन्शिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जॉन समझ गया कि उस पर हो गुछसा है अगले दिन ये सब उस बिमारी को इन्विस्टिकेशन करने के लिए एक जगा पर पहुचे यहाँ पर और और भी लोगों की बिमार पढ़कर डेथ हुई थी जॉन कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तब एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बिलोंसाय ने उसे सलीमा भी बिमार पढ़ चुकी थी जॉन ने इस पर सोजा तो रियलाइस करता है कि सलीमा ने राइस खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोगों को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राइस सलीमा ने भी खाया था पर यह स्लो पोईजन है तो उसे गुज भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे हैं उनकी डेथ हो जाती है अब यहाँ के जो लोकल लोग थे यह बहुत ही डेंजरस है अगर उनने इसके बारे में पता चलेगा तो सारे लोग को मार डालेंगे बोलन साय जोन से भुशता है कि क्या मुझे इनने सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जोन भी उनेAY मारने के ओरड़र दे देता है जोन ने रियलाइस किया कि सलीमा बीमार थी तो उसके लिए वो बहुत ही वरीट था वो उसके बिना जी नहीं सकता उसे यहसा बात कह़ा देता है उसने उसमें मैरिज के लिए प्रपोस किया सलीमा कहती है हमें कोई भी अलाउड नहीं करेंगा ये बहुत ही heart होगा जौन गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ लेंगे जौन ने सलीमा के बारे में जब हैंडु से बात की तो हैंडु उस पर बहुत इगुसा हो गया था वो गैता है ऐसा कुछ भी allowed नहीं यह हमारी government को disrespect होगी John Salima को जाने नहीं दे सकता इसा बात A.G. ने सुने A.G. ने उसे कहा कि Salima तुम्हारी पास थे अब तुम आगे बढ़ो Henry उसे एक offer देता है कहता है तुम अब फिर से England जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तुम फिर से वाबस आ सकते हो पर अगर तुमने offer नहीं ली तो उन miners को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुम्हें जेल में डाल दूँगा इसी के parallel में Salima को भी blackmail किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर Salima को request करते है Salima मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जॉन भागते भागते उसके पास आया Salima उससे गहती है मैंने तुमसे कहा था यह सब possible नहीं हेंडरी Salima और John को last chance देता है अगर वो बाने नहीं तो इन दोनों को जेल में डाल दिया जाएगा Salima John को जेल में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अब मैं इसे कभी भी नहीं मिलोंगी Salima ने भी John को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते हैं कि डारेकली एक साल बीच चुका था John की Cecil के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर Cecil John से भूशती है या तुम्हारी कोई Sleeping Beauty थी John उसे सच कहता है पर Cecil को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता John ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो John ने फिर्जे डिसाइड किया कि हो उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने बर इन्हें वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को John पढ़ाने वाला था सब लोग John को वेलकम करते हैं उसके अब शादी हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी लाइफ में खुश है सिसिल भी चाहती थी John उसके साथ खुश रहे John उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन John अपने ओल्ड घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लिपिंग डिशनरी इस ओफिसर का नाम था नेविल John ने नोटिस किया कि नेविल ने अपने स्लिपिंग डिशनरी को बहुत मारा है John को इस बात पर बहुत गुशा है उस नेविल को धमकी थी कि अगर तुमने फिस से उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुम्हारा प्राइवेट पार्ट काट देगी सिसिल और जॉन जब से यहा है तो एजी उनका उब्जर्वेशन कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन के बीच में उनकी रिलेशनशिप उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौक लगा अब वो सलीमा से मिलना चाता था अपने शेफ से बात करता है कि हमारी मीटिंग अरेंज करवाओ शेफ ने औरेड़ी सलीमा से बात की थी और सलीमा जॉन से कुछ भी बात नहीं करना चाहती है एक जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाय जाता है जॉन सलीमा से कहता है कि वो मेरा बेटा है मुझे उसे मिलना चाहिए सलिमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जॉन कहता कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जॉन को कंफरंट किया तो उससे सब को समझ में आ गया ऐजी कहती है मेरे हस्बंड हेंरी की पे एक स्लीबिंग डिशनोरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फिर से वापस चला जाएगा इसी वज़े से उसके साथ ही में 30 साल रही यही चीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूंगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखने के लिए वान करती है जॉन इस बात को सिरिसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बेटे के साथ टाइम स्पैंट करने लग गया था ये बात जब बोलन साय को बता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक राद उसे मारने के लिए उसके घर पर पोश गया जॉन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब ये इंसिडेंट बहुत ही सिरियस है हेन्री कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुमारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जॉन कहता है कि अगर तुम्हारी ऐसे ही और कोई रॉटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हैं हेन्री ने कहा यही सही होता ये बोलते होए वो सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हेन्री की बेटी है हेंडरी अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेक्सिन में पुलनसाय को पकड़ कर ले आ जाता है कहता है यहाँ से दूर भाग जाओ रात में सलीमा भी उसे मिलने की लिए जॉन कहता है अगर हमें एक साथ रहना है तो यहां से हमें भाग जाना पड़ेगा उन्होंने भागने के लिए एक date decide की हेंडरी जॉन पर इस बात से बहुत गुसा था जॉन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेवील के पास जाने के लिए के लिए एज उसकी sleeping dictionary उसे blackmail कर रही थी कि अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे पर इससे पहले ही शाम में सिसिल जॉन से बात करती है कहती कि मैं pregnant हूँ वो आज बहुत ही खुश थी और जॉन बहुत ही ज़्यादा confused हो गया कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जब सलीमा और नेविल अकेले थे तो नेविल सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया सलीमा ने नेविल को बहुत मारा finally वहां के शेव की मदद से वो नेविल को मार डालती है अगर वह ऐसा नहीं करती तो नेविल उसे बहुत मारता और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैललल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सीसिल की वज़े से वह उसके साथ नहीं चाह सकता पर यह सब बात सीसिल को पता चल गई यह लिटर वो पड़ती है उसे वो बात करती है उसने कहा यह मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोईस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्रायोरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुम्हें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पूरी तरीके से मुझसे प्यार नहीं करता सिजिल होफ फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएका वो जौन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से ओ लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जौन नहीं आया वो बहुत ही हार ब्रोकन हो गयी जौन उनकी जगा पर लेट भोचता है पर सलीमा को ढून नहीं बाता जौन का शेफ फ्रेंड जौन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके murder के लिए हेंडरी सलीमा को ढून रहा था वो उसे ढून तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आये तो एजी उस पर बहुत ही गुसा थी कहती है कि तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी कहता है मैं मेरी बेटीयों के लिए हमेशा सही बात चाहता हूँ वो इस सारी बात को दबा देगा यहां में पता चलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब एजी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और डर दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जाओ ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक दूसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तब ही नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंद थी उसने जाओन को हतकड़या पहना दी वो सलीमा के साथ जबरदस्ती करने लग गया तब ही अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर पहुश गये यह वही लोग हैं जिनको मरने से जॉन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जापाओगे तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जौन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मुझे किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे अगर आपको एकस्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीज़ेगा वे बहुत सारी मुवीज लेकर राध रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज़े और बेल नुटिवेशन आइकोन दावने मत भूलिएगा हम फिर से में लेंगे और एक निमुई के साथ दबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे